आ गई हैं लगातार और कुछ ही मिनट में Akhilesh Yadav Akhilesh Yadav उतरने वाले हैं। आप देखिए विद इन सेकेंड और ये Akhilesh Yadav की ये गाड़ी आ गई है। समाजवादी पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष Akhilesh Yadav. Akhilesh Yadav बेहद उत्साहित मुस्कुराते हुए और सतीश चंद्र मिश्रा ने उनका स्वागत किया है। देखिए Akhilesh जी का स्वागत सपा के सांसद और बसपा के सांसद सतीश चंद्र मिश्रा जी Akhilesh जी का करते हुए। Akhilesh Yadav लाल टोपी में। Akhilesh जी एक वन मिनट। Akhilesh जी देखिए ये लाल टोपी में जाते हुए उनके आगे सपा के सांसद संजय सेठ और उनके बगल में सतीश चंद्र मिश्रा जो बीएसपी के राष्ट्रीय महासचिव हैं। इन लोगों ने रमन जी ये पहली तस्वीरें मैंने आपको दिखाई कि Akhilesh Yadav Taj Hotel पहुंच चुके हैं।
जी।
सतीश चंद्र मिश्रा ने उनका स्वागत किया है फूल देकर और फूल लगातार दिए जाएंगे, उपहार दिए जाएंगे। ये मौका ऐसा है जहां दोस्ती को और प्रगाढ़ करना है, गले मिलना है और राजनीति में एक नई दिशा तय करनी है। वोट शेयर इतना ज़्यादा है कि वो उत्साह झलक रहा है और ये दर्शा रहा है कि बहुत बड़ा गठबंधन उत्तर प्रदेश की राजनीति में आज होने जा रहा है, उसका ऐलान होने जा रहा है और यह ऐलान इस प्रदेश की राजनीति और देश की राजनीति बदलेगा। जी
बिल्कुल ठीक बात है वीरेंद्र जी। और ये खबर आई थी, ये खबर आई थी कि ये खबर आई थी कि मायावती जी का स्वागत करेंगे Akhilesh Yadav जी, और जब Akhilesh Yadav जी आए तो उनका सतीश चंद्र मिश्रा ने स्वागत किया। मायावती जी की मूवमेंट की आ, क्या पोजीशन है, वो कितनी देर में पहुंचेंगी?
देखिए लगातार नारेबाजी हो रही, बाहर जिंदाबाद के नारे लग रहे हैं, दोनों दलों के कार्यकर्ता इकट्ठा हैं, उत्साहित हैं। Akhilesh Yadav आ गए हैं तो निश्चित ही इन लोगों की बातचीत हुई होगी कि कितनी देर के भीतर मायावती जी पहुंचेंगी यहाँ पर। बसपा सुप्रीमो इंतजार हो रहा है, लगता है कि दो चार मिनट के भीतर उनका भी आगमन यहाँ हो जाएगा। और राजनीति में जो गठबंधन की दिशा में जो पहला कदम था वो Akhilesh Yadav Taj Hotel में रख चुके हैं। तो ये सियासत का जो बहुत बड़ा चेहरा, जो सपा और बसपा एक दूसरे से बहुत सालों से अलग थे, एक दूसरे को दुश्मन मानते थे, आज दोस्त बन गए हैं, गले मिले हैं और इनके साथ ही साथ उत्तर प्रदेश की राजनीति में भी एक नया समीकरण बना है।
जी।
वो समीकरण बीजेपी के लिए बहुत मुसीबत वाला है।
जी वीरेंद्र जी, वीरेंद्र जी ये बताइए प्रेस कॉन्फ्रेंस, जी वीरेंद्र जी प्रेस कॉन्फ्रेंस कितनी देर में शुरू होगी? और जैसा कि अभी Akhilesh Yadav ने एंट्री ली थी, आपने उनसे बात करने की कोशिश की, वैसे ही कोशिश कीजिएगा आप अगर बसपा सुप्रीमो आती हैं तो। और ये बताइए कि कितनी देर में प्रेस कॉन्फ्रेंस शुरू होने वाली है?